हर किसी का एक गुरु होता है जिससे हम बहुत कुछ सीखते हैं। वैसे ही Music industry का गुरु है मुंबई। लेकिन मेरा ये सवाल है कि क्या एक सच्चे कलाकार के लिए एक शहर इतना ज़रूरी है? हमारे कलाकार सलीम जी तैयार हैं ये सवाल पूछने के लिए मिस्टर Vivek Paul से। इनोवेशन और प्रोडक्ट डिज़ाइन से लेकर एंटरप्रेन्योरशिप तक मिस्टर Vivek Paul ने 20 सालों से एंटरटेनमेंट industry में रहकर हम सबको ये सिखाया है कि रास्ते में सिर्फ चला नहीं जाता बल्कि रास्ते बनाए भी जाते हैं।
नमस्कार जी Vivek जी, Vivek सर को बहुत बहुत घनी घनी खमा मेरी तरफ से।
नमस्कार सलीम जी, हम तो आपके बहुत बड़े फ़ैन हैं, आपको मिलके बहुत अच्छा लगा।
Thank you जी, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, घनी घनी खमा आपने बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बताइए हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं?
सर एक मेरा आपसे सवाल है, हम तो एक छोटे शहरों के गांव के कलाकार हैं, क्या हमें Music industry का हिस्सा बनने के लिए मुंबई जाना ज़रूरी है?
तो सलीम जी आपका सवाल तो बहुत अच्छा है। आ, इसके तीन जवाब हैं आ, मेरे पास आपके लिए। आ, पहली बात तो ये कि आप Music industry का तो वैसे भी हिस्सा हैं, जब आप एक कलाकार हैं तो आ, वो आप छोटे शहर में हो या बड़े शहर में हो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
धन्यवाद जी। जी।
आ, दूसरी बात कि क्या आप एक कलाकार हैं और दुनिया में सब जानते हैं कि आप एक कलाकार हैं, उसके लिए आपको मीडिया चैनल्स का यूज़ करना पड़ता है, इंफॉर्मेशन आपकी बाहर जानी पड़ती है, आ, उसके लिए आपको एजेंट या मीडिया के थ्रू इंफॉर्मेशन को उन लोगों तक पहुंचाना पड़ता है जो के डिसीजन मेकर्स हैं, जिन जिनसे आपको काम मिल सकता है।
जी। जी।
उसके लिए आपको छोटा शहर छोड़ के बड़े शहर में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल हमारे पास बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिनके एक्सेस के थ्रू हम इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं, जैसे आपका मोबाइल फ़ोन के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू या यूट्यूब या ऐसे बहुत सारे चैनल्स जो हैं।
जी।
तीसरी बात के कमर्शियल सक्सेस के लिए, जिसमें कि जब आप पैसे के हिसाब से सोचते हो और फेम के हिसाब से सोचते हो, तो ऐसा काम जो बड़ी इंडस्ट्री एक बड़े शहर में करती है, उसके लिए हाँ आपके लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि आप उस इंडस्ट्री में, उस शहर में जाके काम करें जहाँ से आपको नेम, फेम और सक्सेस ऐसी सब चीज़ें प्राप्त हो सकती हैं।
जी।
तो मेरे ख्याल से आपको ये चीज़ सोचनी चाहिए कि आप ज़िंदगी में किस स्थान पर हो और आपके क्या एस्पिरेशंस और गोल्स हैं जो आप अचीव करना चाहते हो, और उस डिसीजन मेकिंग को कि आप छोटे शहर में रहें या बड़े शहर में रहें उस बेसिस पे लेना चाहिए।
जी।
और दूसरी चीज़ आपको ये हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि लोक संगीत के आप जो कैरियर हो, आप हमारा जो लोक संगीत प्रांतों में है, जो आप आप दुनिया को प्रदर्शन करते हो, हमारी संस्कृति और आ, हमारी जो म्यूज़िकल आर्टिस्टिक क्रिएटिविटी है आ, वो आप बिना एक शहर छोड़े दुनिया में काफ़ी तरीक़ों से पहुंचा सकते
जी। धन्यवाद Vivek जी।
धन्यवाद सलीम जी, आपको मिलके और आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा।
धन्यवाद जी।